नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके ही अपने YouTube channel पे। आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचारों को लेकर आए हैं, जहां पर एक एक करके हर बड़ी खबर को जानेंगे। वहीं दोस्तों, अगर आप लोग भी मानते हैं कि 2024 के आम चुनाव में इंडिया गठबंधन जबरदस्त बहुमत से सरकार बनाएगा, तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिए बी सपोर्ट इंडिया। पहली बड़ी खबर निकल के आ रही है, इस समय की बिग Breaking News निकल के आ रही है। सोनिया गांधी की तरफ से निकल के आया है बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड कप फाइनल से पहले सोनिया गांधी ने टीम इंडिया को दी हैं शुभकामनाएं। बोली आप में वर्ल्ड चैंपियन बनने की सारी खूबियां। जी हां दोस्तों, विश्व कप फाइनल से पहले टीम इंडिया के लिए देश भर से शुभकामनाएं आ रही हैं। इसी बीच congress संसदीय दल की चेयरपर्सन सोनिया गांधी ने भी भारतीय क्रिकेट टीम के लिए विश्व कप 2023 में विजय की शुभकामनाएं दी हैं। इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खबर की तरफ चलते हैं। दोस्तों congress पार्टी ने यहां पे घेरा है गोदी मीडिया को। जी हां दोस्तों, खबर निकल के आई है, बीते दिन गोदी मीडिया के एंकरों ने PM Modi से मुलाकात की है और वहीं दोस्तों इंडिया गठबंधन में मतभेद की खबरें लगातार चलाई जा रही हैं कुछ गोदी एंकर्स के द्वारा। वहीं दोस्तों अब इंडिया गठबंधन में मतभेद की खबर को एजेंडा बनाने वाली गोदी मीडिया को congress ने करारा जवाब दिया है। गोदी मीडिया जरा उत्तर प्रदेश की भाजपा पर भी ध्यान दे। congress ने खुलासा किया कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने अपने मुख्यमंत्री का बहिष्कार कर रखा है। कैबिनेट की बैठकों में वे नजर नहीं आ रहे हैं। दिल्ली वालों का बीच बचाव भी फेल हो गया है। अयोध्या में कैबिनेट की गई थी, लेकिन वहां भी केशव प्रसाद मौर्य नहीं गए। बीजेपी के डबल इंजन यूपी में टकरा गए हैं, विकास कार्यक्रम रुक गए हैं। यूपी बीजेपी अपने अंदर कलह में एक दूसरे के खिलाफ काम कर रही है। यूपी में बीजेपी का सफाया होने जा रहा है 2024 में, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके साथ ही congress पार्टी ने कहा कि पिछड़े समाज के केशव प्रसाद मौर्य का यहाँ पर अपमान हो रहा है। ये दोस्तों इस समय की बड़ी खबर निकल के आई है। इसी के साथ एक और Breaking News की तरफ चलते हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार जोरों पर है। जी हां दोस्तों, राहुल_गाँधी एक बार फिर से घेरा है PM Modi को। PM Modi ने अरबपतियों के साढ़े चौदह लाख करोड़ रुपए के कर्ज को माफ कर दिया है। गरीबों का कितना कर्ज माफ हुआ? शून्य। राहुल_गाँधी ने बोला है जोरदार हमला। दोस्तों राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए यहाँ पे चुनाव प्रचार तेजी से है। दोस्तों 25 नवंबर को यहाँ पे मतदान होना है। वहीं दोस्तों विधानसभा चुनाव की तिथि करीब आने के साथ ही congress और भाजपा एक दूसरे पर तीखे प्रहार करते नजर आ रहे हैं। राहुल_गाँधी ने PM Modi पर आरोप लगाते हुए कहा कि मोदी जी ने आपको 15 लाख रुपए देने का वादा किया था, जो किसी को भी नहीं मिले और कभी मिलेंगे भी नहीं। PM Modi ने आपको 15 लाख रुपए तो दिए नहीं, लेकिन अरबपतियों के साढ़े चौदह लाख करोड़ का कर्ज जरूर माफ कर दिया है।
इसके साथ ही राहुल गांधी ने अपनी बात दोहराई कि congress पार्टी के राजस्थान में फिर से सरकार बनती है तो जाति जनगणना कराई जाएगी। इसके साथ ही देश में congress की सरकार बनते ही पूरे देश में जाति जनगणना शुरू कर देंगे, ये मेरी गारंटी है। राहुल गांधी ने बड़ी बात कही है राजस्थान में। बड़ी खबर दोस्तों तमिलनाडु से निकल के आ रही है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने 10 विधायकों पर पुनर्विचार के लिए राज्य विधानसभा में एक प्रस्ताव पेश किया। ये वही 10 विधायक हैं जो राज्यपाल के पास अभी तक लंबित पड़े थे और सीजेआई की फटकार के बाद राज्यपाल ने इन्हें राज्य सरकार को लौटा दिया था। अब दोस्तों राज्य विधानसभा द्वारा पारित विधेयकों को मंजूरी देने से रोकने पर राज्यपाल के प्रति यहाँ पे नाराजगी व्यक्त की गई है विधानसभा में। हालांकि बाद में चर्चा के बाद सभी विधेयकों को फिर से स्वीकार कर लिया गया। अब विधेयकों को फिर से मंजूरी के लिए तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि के पास भेजा जाएगा। गौरतलब है इस पूरे विवाद पर सीजेआई की अध्यक्षता वाली बेंच ने सुनवाई की थी। राज्यपालों को चेतावनी दी थी सीजेआई ने कि आग से ना खेलें, जिसके बाद राज्यपाल हरकत में आए थे। दोस्तों पंजाब, केरल, तमिलनाडु के राज्यपालों के खिलाफ यहां पर राज्य सरकारों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था, क्योंकि इनके विधायक राज्यपाल के पास लंबे समय से अटके हुए थे। अडानी समूह के खिलाफ जांच की दी है मोदी सरकार ने मंजूरी। जी हां दोस्तों, राहुल गांधी पहले ही कह चुके हैं 24 में हमारी सरकार आती है तो अडानी समूह के खिलाफ सभी घोटालों की जांच कराएंगे। और वहीं दोस्तों अब अडानी समूह के खिलाफ मोदी सरकार ने कमर कस ली है, क्योंकि लगातार घिर रही है सरकार, सवाल उठ रहे हैं। कोयला आयात के मामले में गौतम अडानी को एक बार फिर जांच का सामना करना पड़ सकता है। इसके लिए जांच एजेंसियों ने सुप्रीम कोर्ट से सिंगापुर से सबूत इकट्ठा करने की अनुमति देने की अपील की है। गौरतलब है अभी तक सिंगापुर से सबूत इकट्ठा करने पर निचली अदालत ने रोक लगा रखी है, जिसके खिलाफ राजस्व खुफिया एजेंसी ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है और अनुमति मांगी है। गौरतलब है इस पूरे मामले पे मोदी सरकार पहले ही अनुमति दे चुकी है, अब सुप्रीम कोर्ट की अनुमति का इंतजार है, जिसके बाद जांच आगे बढ़ेगी। कोयला आयात की कीमत बढ़ा चढ़ा के दिखाने के मामले पर राहुल गांधी पहले ही यहां पे घेर चुके हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं। कोयले से जनरेट होने वाली बिजली ग्राहकों तक अधिक कीमत में पहुंचाने के आरोप लगे हैं अडानी समूह पे। दोस्तों सत्यपाल मलिक की तरफ से निकल के आया फिर से बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, मैं पीएम मोदी के दुश्मनों की लिस्ट में नंबर एक पर हूं, इसलिए मेरी जान को है खतरा। सत्यपाल मलिक पूर्व राज्यपाल आए दिन बड़े खुलासे कर रहे हैं और दोस्तों खुल के अब यहाँ पे मोदी सरकार के खिलाफ खड़े हैं। सत्यपाल मलिक ने कहा कि अगर मोदी जी 2024 में जीत गए तो मुझे जेल में डाल देंगे, क्योंकि मैं उनके दुश्मनों की लिस्ट में नंबर वन पर हूँ।
गौरतलब है, सत्यपाल मलिक लगातार बागी तेवर अपनाए हुए हैं और लगातार बीजेपी और खासकर PM Modi पर निशाना साध रहे हैं और एक के बाद एक कई अहम खुलासे भी कर चुके हैं, जिसके बाद बीजेपी एकदम से बैकफुट पे आ गई थी। इसी बीच सत्यपाल मलिक ने एक और बड़ा खुलासा किया है कि यहाँ पे अगर 2024 में बीजेपी फिर से सत्ता में आती है तो सबसे पहला बदला मुझसे लिया जाएगा, मेरी जान को खतरा है। सत्यपाल मलिक का ये बयान दोस्तों अब सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों के लिए चुनाव संपन्न हो गया है। शांतिपूर्ण मतदान हुआ। चुनाव आयोग ने तमाम दावे किए, लेकिन इसके विपरीत हंगामा देखने को मिला, ईवीएम खराब मिली। वहीं दोस्तों, आप पूर्व सीएम और यहाँ पे मध्य प्रदेश congress चीफ कमलनाथ का बड़ा बयान सामने आया है। कमलनाथ ने कहा कि पार्टी प्रत्याशियों से उन अफसरों की रिपोर्ट मंगवा रहे हैं जिन्होंने इस विधानसभा चुनाव में बीजेपी को सपोर्ट किया है। स्पष्ट है, यहाँ पे कांग्रेसी कार्यकर्ता बीजेपी का सपोर्ट करने वाले अधिकारियों की रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं जिन्होंने चुनाव के दौरान एक तरह से कहें तो बीजेपी के एजेंट के रूप में काम किया है। गौरतलब है, कमलनाथ ने आरोप लगाया कि इस पूरे चुनाव में शराब और पैसा बांटा गया है। कमलनाथ ने बड़ा दावा करते हुए कहा कि हमारी सरकार बनने दीजिए, चुनाव में गड़बड़ी करने वाले अधिकारी कर्मचारियों पर यहाँ पे हमने पहले ही लिस्ट मंगवाई है, जहाँ गड़बड़ी की गई है उन पर बाद में कार्रवाई भी देखने को मिलेगी। उन्होंने कहा कि जो जो बीजेपी का सपोर्ट कर रहे हैं इन सब पे गाज गिरेगी। कमलनाथ का बड़ा बयान निकल के आया है। क्या दोस्तों आप लोग भी मानते हैं कि मध्य प्रदेश में congress सरकार बनाएगी या नहीं? जरूर बताइए अपनी भी राय। एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। मध्य प्रदेश में 230 सीटों के लिए मतदान संपन्न हो चुका है। अब congress नेता दिग्विजय सिंह का बड़ा बयान निकल के आया है सामने। congress के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने कहा कि पूरे प्रदेश में बदलाव की लहर स्पष्ट दिखी है। congress हर हाल में 130 सीटों का आंकड़ा पार करने जा रही है। उन्होंने कहा कि प्रदेश की मौजूदा सरकार ने लूटने का काम किया है। वहीं दोस्तों उन्होंने कहा, मुझे विश्वास है हम 130 से ज्यादा सीटें जीतेंगे। इसके साथ ही दिग्विजय सिंह ने कहा कि हम राजस्थान में भी पूर्ण बहुमत की सरकार बना रहे हैं। तेलंगाना में इस बार congress पार्टी यहां पे सत्ता में आने वाली है, क्योंकि congress की जबरदस्त तरीके से लहर चल रही है। छत्तीसगढ़ में भी congress की ही सरकार बनेगी। चारों राज्यों को लेकर हम पूरे आश्वस्त हैं। दिग्विजय सिंह का बड़ा बयान निकल के आया। दोस्तों आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचार थे जो आप तक पहुंचाए हैं इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ भी। आप सभी दोस्तों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।